नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की बेटी शर्मिष्ठा मुखर्जी ने कहा कि उनके पिता चापलूसी नहीं करते थे, इसीलिए राजीव गांधी ने उन्हें अपने कैबिनेट में शामिल नहीं किया था। उन्होंने कहा कि उनके पिता बताया करते थे कि पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल में किया काम उनके राजनीतिक जीवन का गोल्डन पीरियड था। उन्होंने ये भी बताया कि राष्ट्रपति रहते हुए उनके पिता और पीएम नरेंद्र मोदी ने एक टीम की तरह काम किया था। शर्मिष्ठा ने अपने पिता पर लिखी किताब Pranab my father a daughter remembers को लॉन्च किया। इसी दौरान उन्होंने ये बातें बताई। शर्मिष्ठा के मुताबिक उन्होंने अपने पिता की डायरियों में लिखी बातों के आधार पर ये किताब लिखी है। इस किताब में राहुल गांधी से जुड़ी बातें बहुत कम हैं। शर्मिष्ठा ने राहुल गांधी को लेकर अपने पिता के विचार रखे। उन्होंने बताया कि उनके पिता उस ऑर्डिनेंस के विरोध में थे जिसकी कॉपी सितंबर 2013 में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में राहुल गांधी ने फाड़ दी थी। शर्मिष्ठा बोली कि मैंने ही उन्हें ऑर्डिनेंस फाड़े जाने की खबर सुनाई थी। वे बहुत गुस्सा हुए थे। उनके पिता का कहना था कि इस पर संसद में चर्चा की जानी चाहिए। इस किताब पर पूर्व ब्यूरोक्रेट पवन वर्मा के साथ बातचीत में शर्मिष्ठा ने बताया कि जब उनके पिता आरएसएस के एक इवेंट में गए तो उन्होंने विरोध जताया था। शर्मिष्ठा बोली कि मैंने बाबा से तीन चार दिन बात नहीं की। एक दिन उनके पिता ने कहा कि इस इवेंट में अपने जाने को मैं सही नहीं ठहरा रहा हूँ, बल्कि देश इसे सही ठहरा रहा है। बाबा को लगता था कि लोकतंत्र का मतलब है खुलकर संवाद कर पाना। इंदिरा गांधी के साथ पिता के कार्यकाल को लेकर शर्मिष्ठा ने कहा कि मेरे पिता कहते थे इंदिरा गांधी के साथ किया गया काम उनके राजनीतिक जीवन का गोल्डन पीरियड था। इंदिरा जी ने बाबा पर नजर रखी। अगर कोई इंसान था जिसके प्रति मेरे पिता वफादार थे तो वो इंदिरा जी थी और कोई नहीं। बाबा भी एक दिन के अंदर इंदिरा जी की कैबिनेट में ऊपर नहीं बढ़े। उन्होंने बहुत मेहनत की जिसे इंदिरा जी ने देखा और उससे प्रभावित हुई। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।